अगर आपको अपने ब्लॉग या वेबसाइट से जल्दी से जल्दी अर्निंग स्टार्ट करनी है तो साइट फास्ट यानी कि जल्दी ओपन होनी चाहिए। हर एक पोस्ट बहुत ही ज़्यादा फास्ट ओपन होना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग के अंदर आपके साइट का ना ही कोई अथॉरिटी होता है ना ही बैकलिंक, तो गूगल आपके साइट को रैंक करने की क्यों कोशिश करेगा। इसलिए राइट थीम्स और प्लगइन का सिलेक्शन बहुत जरूरी है। एक नहीं कई थीम्स देने वाला हूँ जो फास्ट लोड और रैंक भी होगा। पायरेटेड थीम का इस्तेमाल भूल से भी कभी भी अर्निंग पर्पज के लिए नहीं करना। एडसेंस का अप्रूवल कभी भी नहीं मिलेगा और गूगल आपको पेनलाइज भी कर सकता है, क्योंकि पायरेटेड थीम के अंदर मैलिशियस कोड भी होता है। अगर आप पायरेटेड थीम का इस्तेमाल कुछ सीखने के लिए कर रहे हैं तो इस प्लगइन को जरूर इंस्टॉल करना। एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल कैसे लिखते हैं इस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो को जरूर देख लेना। इस पोस्ट में लाइव रैंक करके मैंने दिखाया है और पोस्ट को किस तरह से बेटर तरीके से लिखते हैं सब कुछ इस वीडियो के अंदर सिखाया है। Link is in the description. इस वीडियो से कोई हेल्प मिलता है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर मेरा काम पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखना, आपका हेल्प जरूर होगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, सबसे पहले हम चलते हैं अपने डोमेन पर, जो कि हम अपना जो चैनल का methevikash डॉट कॉम है इसके ऊपर चले जाते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे मैं किसी भी एक पोस्ट को ओपन करता हूँ तो आप परमालिंक के अंदर देख सकते हैं कि index dot P H P आ रहा है और बहुत सारा अलबल चीज़ आ रहा है, जिससे कि हमारा परमालिंक जो है कि लंबा हो जा रहा है। इसका कोई फ़ायदा नहीं है, इसे हमें रिमूव करना है। इसके लिए हम जाएंगे डैशबोर्ड के अंदर और सेटिंग्स के अंदर जाएंगे। ओके, और यहाँ पर हम जाएंगे परमालिंक्स के अंदर और यहाँ पे जितने भी चीज़ें हैं index dot P H P सभी को हटा देंगे और पोस्ट नेम को सिलेक्ट करेंगे, राइट। अगर यहाँ से सिलेक्ट नहीं करते हैं तो ऊपर यहाँ पर जो एक पोस्ट नेम का ऑप्शन है इसे सिलेक्ट करेंगे और सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ओके, मैं अब जो है कि अपना वेबसाइट को ओपन करता हूँ और किसी पोस्ट को ओपन करके दिखाता हूँ कि वो परमालिंक जो है कि वो चला गया है index dot P H P वगैरह। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ भी नहीं है, हेलो वर्ल्ड जो भी है हमारा ये आ रहा है, राइट। अब हम चलेंगे जी टी मैट्रिक्स के अंदर। आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कि इस वेबसाइट का जो स्पीड है अभी कितना आ रहा है, राइट। जो भी डिफ़ॉल्ट है, मैं यहाँ पे अपना लोकेशन को चूज़ कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद ही ये आता है। उसके बाद एनालाइज के ऊपर कर, क्लिक करते हैं तो ये जो है कि हमारे वेबसाइट को सक्सेसफुली एनालाइज कर रहा है मुंबई वाले सर्वर से। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो जीटी मैट्रिक्स का जो भी ग्रेड वगैरह है सब कुछ एकदम, क्योंकि ये ब्रांड न्यू वेबसाइट है, राइट। इसके अंदर मैंने पिछले वीडियो के अंदर सब कुछ इंस्टॉल वगैरह किया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लेना। आप यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ आपको ये स्टेटिक्स हैं, राइट। ओके, जब भी आप अपने वेबसाइट के अंदर काम करते हैं तो समय के साथ वो कि स्लो हो जाता है डिफरेंट डिफरेंट थीम्स और प्लगइन को इंस्टॉल करने से। ऐसा हम नहीं होने देंगे, इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। तो चलिए सबसे पहले हम अपने वेबसाइट के अंदर आ जाते हैं और यहाँ पर हम कुछ प्लगइन्स को हमें इंस्टॉल करने होंगे। तो हम यहाँ पर जाएंगे और ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। सबसे पहले जो कि हमें क्लासिक एडिटर की यूज़ करना है, क्लासिक एडिटर का यूज़ करना है। अगर आप यहाँ पे क्लासिक एडिटर का यूज़ नहीं करते हैं, डिफ़ॉल्ट का यूज़ करते हैं तो आप कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे क्लासिक एडिटर को यूज़ कर लिया। अब यहाँ पे पॉपुलर वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करना है और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमें सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए वर्ड फेंस जो भी सिक्योरिटी मालवेयर एंड स्कैन वगैरह है इसे हमने डाउनलोड कर लेना। ये बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए। जो भी हमें मतलब कि जो भी चीज़ हम करते हैं सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए ये बहुत ज़रूरी है प्लगइन है, राइट। अब हम यहाँ पे जाएंगे और रैंक मैथ को सर्च करेंगे, क्योंकि रैंक मैथ जो है कि एसईओ प्लगइन के लिए आज के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है और बहुत ही ज़्यादा कूल फीचर्स हैं इसके अंदर और बहुत ही मज़ा आता है इसके अंदर काम करने में, राइट। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्लगइन के अंदर और इस अभी हम सर्च करेंगे AMP, क्योंकि हमें इस वाले प्लगइन को सर्च इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे प्लगइन्स मिलते हैं जो AMP सपोर्टेड रहता है और बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है अपना वेबसाइट। हम कभी भी कितना भी लंबा चौड़ा आर्टिकल या इमेज वगैरह को डालते हैं तो बहुत ही अच्छे से रैंक करता है अपना वेबसाइट, राइट। अब हम चलते हैं गूगल न्यूज़। अगर आपका वेबसाइट जो भी बनाना चाहते हैं, अगर आप न्यूज़ की वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो आप इस प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे, XML site map and Google news, right. इस प्लगइन को इंस्टॉल करना, राइट, ये न्यूज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे और हम एड्स के लिए सर्च कर लेते हैं और हमें जो है कि इन दोनों इन दोनों प्लगइन का, इन दोनों में से किसी एक प्लगइन का यूज़ करना है किसी भी एड रन करने के लिए अपने वेबसाइट के अंदर। अभी मैं यहाँ पे इसका इंस्टॉल नहीं इंस्टॉलेशन नहीं करता हूँ, क्योंकि आगे आने वाले टाइम के अंदर जब भी अपने वेबसाइट को जो है कि एडसेंस के लिए अप्रूव अप्रूवल मिलेगा तभी हम लोग उसका यूज़ करेंगे। तभी बारी बारी से ये जो प्लगइन है लाइट स्पीड कैसे, ये डिफ़ॉल्ट था। अभी मैं क्या करता हूँ कि वर्ड डिफेंस सिक्योरिटी हमें अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी अपने को अपना साइट पूरा लाइट वेट रखना है। अगर किसी भी तरह का बोट वगैरह किसी भी तरह का अटैक होता है तो हमें जाना है क्लाउड फ्लेयर के अंदर और क्लाउड फ्लेयर के अंदर जाके साइन अप कर लेना या साइन इन कर लेना अगर आपका अकाउंट है तो, राइट। मैं यहाँ पे कैप्चा को फिल कर दे रहा हूँ। ऑल राइट, यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना वेबसाइट को चूज़ कर लेना और यहाँ पे देख देख सकते हैं अंडर अटैक मोड, ये रहा, ये जो है ये अंडर अटैक मोड, इसे ओपन कर लेना है। इससे होगा ये कि कोई भी वेबसाइट के अंदर आपके आपके वेबसाइट के अंदर किसी भी तरह का मलिशियस एक्टिविटी नहीं किया जाएगा, राइट। कोई कर ही नहीं सकता, बोट अटैक भी नहीं कर पाएगा। अगर इससे, ये तो रेयर है कि कोई आपके वेबसाइट के अंदर कुछ करे, तो अगर नहीं करे तो इस ऐसा ओपन करना है। अगर मलिशियस कमेंट वगैरह आने लगता है तो इस प्लगइन को आपको एक्टिवेट कर देना, राइट, इंस्टॉल करके। अभी फ़िलहाल मैं क्या करता हूँ, इन दोनों प्लगइन को डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि मैं अपने वेबसाइट को जो है कि न्यूज़ नहीं बनाने वाला हूँ और ना ही मेरे वेबसाइट के अंदर किसी भी तरह का खतरा है। अगर रहता है तो आपको इसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है, राइट। मैं अब क्या करता हूँ कि इन सभी प्लगइन्स को बारी बारी से एक्टिवेट करता हूँ, एक साथ एक्टिवेट नहीं करता हूँ क्योंकि कोई भी तरह का प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, क्योंकि ये सभी जो है कि थीम जो है कि प्लगइन जो है कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। तो मैं क्लासिक एडिटर को एक्टिवेट कर लेता हूँ, बारी बारी से सभी प्लगइन्स को मैं एक्टिवेट करता हूँ। ये जो लाइट स्पीड कैसे है इसे मैं ऐसे ही पड़े रहने देता हूँ, इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि हमारा सर्वर ही लाइट स्पीड है, राइट। इसका हमें कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप एडवांस हैं तभी उसको करना। अब मैं रैंक मैथ के अंदर आ गया, यहाँ पे स्कीप नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे टू डैशबोर्ड कर लेता हूँ। ये सभी एक्सटेंशन है, अगर आप इसे एक्टिवेट करेंगे तो ये अच्छे से वर्क करेगा, बहुत ही अच्छा एक्सटेंशन है इसके अंदर। 404 का मॉनिटर करना है कुछ भी, तो हम यहाँ पे चलते हैं सबसे पहले थीम्स के अंदर और यहाँ पे मैं जो है कि ये जितने भी फालतू थीम्स हैं इसे मैं डिलीट कर देता हूँ, इसका कोई ज़रूरी नहीं है, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ।
ओके, हमारा जो थीम है सक्सेसफुली डिलीट हो गया। मैं यहाँ पे ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि AMP कंपेटेबल, इसके ऊपर क्लिक करना है। जब भी आप AMP का थीम ये प्लगइन इंस्टॉल करेंगे तभी ये ऑप्शन आएगा, राइट। तो इसे इंस्टॉल कर लेना। आपके नीच से रिलेटेड बहुत सारी थीम्स हैं यहाँ पे जो कि फुली AMP को सपोर्ट करते हैं। अदरवाइज़ कोई दूसरा थीम जो है कि AMP को सपोर्ट करे भी या ना भी करे कोई गारंटी नहीं, लेकिन इसके अंदर पूरी गारंटी है कि आपका कुछ प्लगइन्स को और कुछ ज़रूरी प्लगइन्स को और यहाँ पे कुछ जितने भी थीम्स हैं सभी AMP को सपोर्ट करते हैं। आप सभी जानते हैं कि AMP जो है कि मोबाइल के अंदर बहुत ही जल्दी रैंक करता है आपका वेबसाइट। तो मैं इस वाले थीम को इंस्टॉल कर लेता हूँ। आप यहाँ पे प्रीव्यू देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं थीम्स जो भी है इसका क्रेडिट आ रहा है। इससे बहुत ही, इससे कोई ज़्यादा ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। प्रीमियम लेते हैं इस थीम का तो हमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलते हैं। स्पीड से इसका कोई लेना देना नहीं है। अभी मैं यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ और अपने इस थीम को जो है कि सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लेता हूँ। ओके, ये जो थीम है सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका, अभी अभी मैं इसे एक्टिवेट भी कर लेता हूँ, इंस्टॉल हो चुका है, सॉरी। ओके, अब मैं यहाँ पे एक बार इसे कट कर देता हूँ। यहाँ पे आप विजिट करके देख सकते हैं कि अपना साइट जो है कि कैसा हो गया है। ओके, इस तरह का साइट दिख रहा है जो कि AMP को भी पूरा सपोर्ट कर रहा है। अभी मैं इसका पूरा सेटिंग्स वगैरह आपको दिखाने वाला हूँ। तो हम यहाँ पे थीम्स के ऊपर क्लिक करेंगे और कस्टमाइज के ऊपर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे कुछ भी कर सकते हैं अपने साइट के अंदर, कुछ भी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शन वगैरह नहीं है। अगर आप दूसरा AMP का थीम अगर डालते, आप यहाँ पे देख सकते हैं अपना टैग लाइन चूज़ करते हैं, display tag line, display title वगैरह सब चीज़ को यहाँ से मॉनिटर कर सकते हैं। अपने साइट का लोगो डाल सकते हैं। अगर आप अपने साइट के अंदर फेविकॉन डालना चाहते हैं जो कि ऊपर सबसे ऊपर आता है, तो सब कुछ यहाँ से आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से आप फेविकॉन डाल सकते हैं, राइट। अब हम चलते हैं बैक। अब यहाँ पे हेडर इमेज के अंदर आप देख सकते हैं कि हेडर के अंदर आपको अगर कोई इमेज लगाना है तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। अगर आपका बैकग्राउंड जो है कि आप देख सकते हैं कि वाइट वाला सिलेक्टेड है कलर, अगर आप इमेज लगाना चाहते हैं बैकग्राउंड के अंदर तो यहाँ पे आप लोग जाएंगे, राइट। यहाँ पे हर चीज़ है। अगर आप मेन्यू भी क्रिएट करना चाहते हैं आप यहाँ से भी कर सकते हैं, हर चीज़ है। आप यहाँ पे विजेट्स के अंदर जाते हैं, आप यहाँ पे साइड बार जो भी है, जहाँ पर भी आप अगर विजेट्स लगाना चाहते हैं तो आप सब कुछ कर सकते हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। होम पेज भी सेटिंग्स यहाँ पे अच्छे से आप कर सकते हैं। थीम्स ऑप्शन दिया हुआ है और यह एडवांस ऑप्शन है, राइट। प्रीमियम थीम नहीं है लेकिन फिर भी इसके अंदर बहुत सारा फीचर जो है कि बहुत ही अच्छे से मिलता है। हेडर स्टिकी हेडर भी मिलता है, राइट। अगर यहाँ पे कुछ भी डिफ़ॉल्ट अगर आप सेट सेट करके रखना चाहते हैं तो हर चीज़ आप यहाँ से मॉनिटर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई भी बंदा अगर स्टार्टिंग के अंदर अर्निंग के लिए आता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, राइट। अब हम चलते हैं AMP के अंदर, अपने साइट को एक बार स्कैन कर लेते हैं, कहीं प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा, कहीं कोई कॉन्फ्लिक्ट वगैरह तो नहीं हो रहा है, कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो रहा है, राइट। अब सबसे ऊपर जो है कि ये आपका थीम पूरी तरह से AMP है, राइट। कोई स्टैंडर्ड को ही सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करके आपको सबसे नीचे जाना है और, और यहाँ पे जो है कि सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, मैं यहाँ पे स्टैंडर्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ और नीचे आके आपको यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देना है और ये सेव हो जाएगा। अपना साइट AMP हुआ है या नहीं इसके टेस्ट करने के लिए हम चलेंगे गूगल के अंदर और यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं AMP test, राइट। और यहाँ पे एक ये वेबसाइट जो है कि इस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं और अपने वेबसाइट का जो कि लिंक है इस लिंक को हमने कॉपी कर लेना है और यहाँ पे आके हम इस लिंक को पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे टेस्ट यूआरएल के ऊपर क्लिक करेंगे। ये टेस्ट करके हमें बताएगा कि अपना वेबसाइट जो है कि AMP फुली सपोर्टेड है या नहीं है, किसी तरह का एरर तो नहीं आ रहा। ऑल राइट, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा वेबसाइट जो है कि सक्सेसफुली AMP को सपोर्ट कर रहा है। डैशबोर्ड के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साइट। अब चलेंगे GT मैट्रिक्स के अंदर और GT मैट्रिक्स के अंदर यहाँ पे जो है कि हम अपने वेबसाइट का लिंक कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे कंपेयर वाले के अंदर जाके अपना URL डाल देते हैं और एनालाइज के अंदर आप क्लिक करते हैं, राइट। कंपेयर जो भी है इस पे ऊपर हम क्लिक करते हैं और ये देखते हैं कि हमारे वेबसाइट के अंदर कुछ इंप्रूवमेंट्स हुआ है या नहीं, या कुछ डाउन तो नहीं चलेगा क्योंकि हमने प्लगइन और थीम को इंस्टॉल किया, राइट। अब आप आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ बहुत ही ज़्यादा मतलब कि कुछ ज़्यादा अंतर तो नहीं देख सकते हैं, लेकिन कुछ फ़र्क पड़ा है, यानी कि वेबसाइट जो है कि थोड़ा सा लेट लोड हो रहा है, बट ये जो है कि बहुत सही है क्योंकि पिंग्स वगैरह सब कुछ सही कर दिया जल्दी ही। अपना वेबसाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कलर जो भी अपना पहला जो भी लेटर आता है, पहला जो भी H T M L C S S जो भी चीज़ आता है वो पहले ही आ रहा है, राइट। पहले पहले वाले के अंदर नहीं था, राइट। अब हम चलते हैं रैक में के अंदर और यहाँ पे अपना कुछ सेटिंग्स वगैरह अगर आप करना चाहते हैं, किसी भी एक्सटेंशन को ओपन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। AMP को इसे ओपन ही रहने देना है, किसी भी फालतू एक्सटेंशन को ओपन ऑन नहीं करना है। हमें S U image S U को ऑन कर देते हैं। अगर आप <clears throat> इंडेक्स जो कि इंस्टेंट चाहते हैं तो इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। रिडाक्शन रीडायरेक्शन वगैरह के लिए आपको कोई भी अलग से थीम, कोई भी प्लगइन इंस्टॉल नहीं करना रहता है। अब हम चलते हैं सेटअप विजार्ड के अंदर और इस पूरी तरह से उस टाइम पे हमने स्किप किया था, इसे कंप्लीट करते हैं। सेटअप विजार्ड के अंदर, स्टार्ट विजार्ड के अंदर क्लिक करते हैं। आप यहाँ पे जो भी पर्सनल वगैरह जो भी चीज़ है आप इसे सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पे ब्लॉग या न्यूज़ साइट को सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे जो भी ऑर्गेनाइजेशन का चीज़ रहता है उसे डालना रहेगा। आपको यहाँ पे जो भी फ़ोटो वगैरह डालना रहता है उसे आप डाल दीजिएगा, नहीं तो आगे प्रॉब्लम कर सकता है, राइट। मैं अभी यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ, बाद में कर दूँगा। और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। आप चाहें तो गूगल अकाउंट को भी यहाँ से लॉगिन कर लेना, बहुत ही मैंडेटरी है अगर आप करना चाहें तो। और यहाँ पे जो भी टेक्समोनीज़ है, कैटेगरीज़ को हम नहीं करना चाहते हैं आपको दिखाने के लिए, लेकिन ये ज़रूरी है, आप इसे सेलेक्टेड ही रहने देते हैं। बाद में आप सिलेक्टेड रहने दीजिए जब आप पोस्ट को क्रिएट करेंगे, अभी अभी मैं अभी नहीं। अब हम नेक्स्ट के अंदर जाते हैं।
एसईओ ट्विक्स वाले ऑप्शन के अंदर कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब हम नेक्स्ट ऑप्शन के अंदर चले जाएंगे और सेटअप एडवांस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, राइट। और यहाँ पे किसी भी तरह के रोल मैनेजर हमें नहीं चाहिए क्योंकि मैं खुद से ही मैनेज कर रहा हूँ। तो सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे अगर फोर जीरो फोर का मॉनिटर वगैरह आप करना चाहते हो तो वहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इंपॉर्टेंट सेटिंग है स्कीमा मार्कअप। और यहाँ पे आपको जो भी सिलेक्ट करना है, अगर आपका म्यूज़िक वेबसाइट है, आर्टिकल वेबसाइट है, वीडियो वेबसाइट है, तो इसे सिलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का, राइट। यहाँ पे मैं आर्टिकल सेलेक्ट कर लेता हूँ और सब कुछ को एज इट इज़ रहने देते हैं। और यहाँ पे हम आप यहाँ पे खुद भी देख सकते हैं, राइट। सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं। अब हम यहाँ पे आप अब हम यहाँ से फिर से वहीं पे आ गए, राइट। यहाँ से आप सब कुछ मॉनिटर कर सकते हैं, किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अब हम अपीयरेंस के अंदर जाएंगे और मेन्यू के अंदर जाएंगे। अगर आप नए हैं तो यहाँ से आप मेन्यू को क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ये वीडियो जो है कि थोड़ा सा एडवांस लोगों के लिए, अगर आप पूरी तरह से नहीं जानते हैं कुछ भी तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा।